हेलो viewers, आज हम सीखेंगे दशमलव का घटाना। तो इसके लिए हम लेते हैं दशमलव की दो संख्याएँ। हमने ली सात सौ पचासी दशमलव चार नौ और इसमें से हम घटाएंगे पैंतालीस दशमलव तीन। तो घटाने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हम संख्याओं को सही क्रम में लिख लें। जब तक हमें संख्याओं को सही क्रम में लिखना नहीं आएगा तब तक हम दशमलव का घटाना सही तरीके से नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो हमारी पहली संख्या है इसको वैसे ही उतार देते हैं और जब हम दूसरी संख्या लिखेंगे इसको लिखने हमें सावधानी बरतनी है। जैसे हमारा सबसे पहले दशमलव है तो इस दशमलव को यहाँ दशमलव के नीचे लिख लेते हैं, बिल्कुल इसी क्रम में हम लिखेंगे। और इसके बाद दशमलव के तीन है तो इस तीन को हम दशमलव के बाद यानी कि चार के नीचे उतार देते हैं। और फिर इसके बाद दशमलव से पहले है हमारा पाँच, तो इस पाँच को हम दशमलव के पहले लिख लेंगे। और फिर हमारा चार है तो इस चार को हम पाँच के बाद या कहें कि आठ के नीचे लिख लेंगे, बिल्कुल इस तरह। इसके बाद हम ऊपर वाली संख्याओं को नीचे वाली संख्याओं से घटा देंगे। तो घटाने के लिए देखेंगे तो सबसे पहले हम इकाई के तरफ से घटाना शुरू करते हैं। तो यहाँ हम देखेंगे कि जीरो सॉरी नौ है और नौ के नीचे हमारा कुछ भी नहीं है। तो कुछ भी नहीं का मतलब होता है कि यहाँ जीरो छिपा हुआ है। तो जब हम नौ में से जीरो को घटाएंगे तो यहाँ हमारा मान नौ ही आ जाएगा, तो हम यहाँ नौ लिख लेते हैं। फिर हम चार में से तीन को घटाएंगे, तो जब चार में से तीन को घटाएंगे तो हमारा आएगा एक, तो इस एक को हम यहाँ लिख लेते हैं। और फिर हम दशमलव है हमारा, तो अब हम यहाँ दशमलव को उतार देंगे। इसके बाद हम इस ऊपर वाले पाँच से नीचे वाले पाँच को घटाएंगे, तो जब पाँच में से पाँच को घटाएंगे तो हमारा आएगा जीरो। इसके बाद हम आठ में से चार को घटाएंगे, तो जब आठ में से चार को घटाएंगे तो हमारा आएगा चार।
इसके बाद हम सात है और सात के नीचे कुछ भी नहीं है तो यहाँ हम जीरो मान लेते हैं। तो जब सात में से जीरो को घटाएंगे तो हमारा आएगा उत्तर सात। तो इस प्रकार सात सौ पचासी दशमलव चार नौ में से पैंतालीस दशमलव तीन को घटाने के बाद हमारा उत्तर क्या आएगा, सात सौ चालीस दशमलव एक नौ। तो आइए दशमलव के घटाव के इस कॉन्सेप्ट को एक और उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। अब हमने जो संख्या ली वह है चार सौ साठ दशमलव तीन पाँच और इसमें से हम घटाएंगे अठहत्तर दशमलव जीरो छः। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि इसमें संख्याओं को सही तरीके से व्यवस्थित क्रम में लिखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम संख्याओं को सही क्रम में नहीं लिखेंगे हमारा घटाना कभी भी सही नहीं होगा या जो उत्तर आएगा वो हमेशा गलत ही आएगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो हमारी पहली संख्या है इसको वैसे ही लिख लेते हैं। इसके बाद हमें ध्यान देना है दूसरी संख्या में। जब दूसरी संख्या को उतारेंगे तो सबसे पहले जो इसका दशमलव है इसको लिखते हैं। इस दशमलव को हम यहाँ पहले वाली संख्या के दशमलव के नीचे लिख लेते हैं। इसके बाद हम छः जीरो है तो इस जीरो को यहाँ दशमलव के बाद उतार देते हैं। फिर हमारा ये छः है तो इस छः को हम यहाँ लिख लेंगे। इसके बाद हमारा आठ है दशमलव के बाद, तो दशमलव के बाद आठ लिख लेते हैं यहाँ पे। फिर हमारा ये सात है तो इस सात को आठ के बाद यहाँ लिख लेते हैं। अब हम ऊपर वाली संख्या को नीचे वाली संख्या को घटाएंगे। तो ऊपर वाली संख्या से नीचे वाली संख्या घटाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ इकाई के तरफ से घटाना शुरू करेंगे। तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि ऊपर हमारा पाँच है और नीचे छः है। तो सबसे पहले हम पाँच में से छः को घटाएंगे। तो चूँकि पाँच हमारा कम है छः से, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि बगल वाली संख्या से हम एक हासिल लेंगे। तो हासिल लेंगे तो यह चूँकि हासिल देगा तो इसका इकाई में आके यह दस हो जाएगा, और चूँकि पाँच पहले से ही है तो यहाँ दस और पाँच पंद्रह हो गए। तो अब हम पंद्रह में से छः को घटाएंगे। तो जब पंद्रह में से छः को घटाते हैं तो यहाँ हमारा आता है नौ। तो अब हम यहाँ नीचे नौ लिख देंगे।
फिर यहाँ हमारा चूँकि तीन था पहले और एक हासिल दे दिया तो अब यहाँ एक कम होके यहाँ बच गया दो और दो के नीचे जीरो है तो जब दो में से जीरो को घटाएंगे तो यहाँ हो जाएगा दो। और इसके बाद हमें क्या करना है, ये दशमलव है तो यहाँ नीचे दशमलव उतार देना है और फिर ये हमारा जीरो है और इसमें से हमें घटाना है आठ। तो चूँकि जीरो में से आठ घटाना संभव नहीं है तो यह अभी बगल वाली संख्या से हासिल लेगा। जब हासिल लेगा तो यह हो जाएगा दस और दस में से जब आठ को घटाएंगे तो हमारा आएगा दो। तो इस दो को हम यहाँ नीचे लिख लेते हैं और चूँकि यह जो है एक हासिल दे चुका है तो अब यहाँ बच गया है पाँच और चूँकि अब पाँच में से जब सात को घटाएंगे तो घटाना संभव नहीं है तो यह बगल वाली संख्या यानी कि चार से एक हासिल लेगा। जब चार से एक हासिल लेगा तो उसे दस मिलेगा और पाँच पहले से ही है तो यह हो जाएगा पंद्रह। तो अब हम पंद्रह में से नीचे वाले सात को घटाएंगे तो हमारा आएगा आठ। तो अब हम यहाँ आठ लिख लेंगे और चूँकि चार में से एक चला गया है बगल वाली संख्या में हासिल के रूप में, तो अब यहाँ बच गया है तीन और तीन के नीचे घटाने के लिए कुछ भी नहीं है तो अब यहाँ तीन वैसे ही उतर जाएगा। तो अब यहाँ हम तीन को लिख लेते हैं। तो इस प्रकार चार सौ साठ दशमलव तीन पाँच में अठहत्तर दशमलव जीरो छः को घटाने के बाद हमारा उत्तर क्या आया है, तीन सौ बयासी दशमलव दो नौ। तो आशा करता हूँ कि घटाव का ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया हो। अगर सम कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया है तो इस अभ्यास प्रश्न का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, ताकि हमें भी फीडबैक के रूप में मालूम चले कि आपको dashmalav ka ghatav कितना समझ में आया। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।